इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करते हैं फेसबुक और अगर आप फेसबुक पर अपनी प्रोफाइल यानी कि अपनी आईडी का लिंक कॉपी करना चाहते हैं और किसी को शेयर करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो यहाँ पर आप उसके लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में फेसबुक को ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने फेसबुक को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद आपको ऊपर की तरफ राइट साइड में तीन लाइन शो हो जाएंगी। आपको इन तीन लाइन पर टच करना है। तीन लाइन पर टच करने के बाद यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो और नाम शो हो जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है सी और प्रोफाइल। तो यहाँ पर आप सी और प्रोफाइल पर टच कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपकी फेसबुक की प्रोफाइल आ जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका नाम शो हो जाएगा। उसके नीचे एक ऑप्शन है ऐड टू स्टोरी का। उसके राइट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन डॉट का ऑप्शन है। तो यहाँ पर तीन डॉट बने हुए हैं, आपको यहाँ पर तीन डॉट पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने आपकी प्रोफाइल सेटिंग्स आ जाएंगी। आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आकर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है योर प्रोफाइल लिंक। यहाँ पर आपको उसके नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा कॉपी लिंक का। यहाँ पर आप कॉपी लिंक पर टच कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको शो होगा लिंक कॉपी हो गया है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए अगर आप किसी को शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम व्हाट्सएप को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए हम अपने इस दोस्त को सेंड करना चाहते हैं। यहाँ पर आपको टाइप अ मैसेज पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर आप टाइप अ मैसेज पर दबा के रखिए यानी कि प्रेस करिए। एक ऑप्शन आ जाएगा पेस्ट, यानी कि आपको पेस्ट पर टच कर देना है। उसके बाद आप इसे सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर ये है आपकी फेसबुक प्रोफाइल का लिंक। यहाँ पर अगर वो इस लिंक पर टच करेगा तो वो सीधा आपकी प्रोफाइल पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप ये कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।